हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक एडगर है मैं मनोविकार सेक्स रोग सम्मूहन तथा व्यसनमुक्ति तग्य हूँ महाराष्ट में अकोला में हमारा हॉस्पिटल है यहां दो हॉस्पिटल हमारे है जहां मनोरून तथा व्यसनी लोगों को रिषिदारों के साथ में वरती करते और दुसरा हॉस्पिटल है जहां बिना रिषिदार भरती करते है व्यसनमुक्त भारत और सबके लिए मानसिक स्वास्ति हमारा मेशन है आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ एक पेशेंट का फोटो बताने वाला हूँ उसका वीडियो बताने वाला हूँ कि वो पहले कैसा आज था मतलब मानसिक वीमारी होते होता है और उसके बाद में मोक ऐसा हो जाता है क्यां था एक महले कुछ साल पहले मतलब कों वी मानसिक वीडियों दुब बमानते नहीं थी अंदर विश्वास था लोग बोलते हैं यह बाहर का क्या हुआ है बूत-पली थे हुए और बू उसमें पेशन्ट को मार्पीट करते थे, मारते थे, उसके आँखों में निम्बू डालते थे और बान के रखते थे, मतलब बहुत साला कुछ करते थे कि जिसके वज़े से वो जो भूत पलीथ है वो निकल जाएंगा उसके बदन में से एक्चुली अभी ये साइस से मालूम हुआ है कि जो पेशन्ट एक्साइट होता है वाइलन होता है, पांच-पांच ददद लोगों को कंट्रोल में नहीं आता उसका केमिकल लोचा होता है एक्चुली और chemical लोचा मेरा मतलब कहने का यह है कि chemical imbalance होता है dopamine जो है जो एक chemical है brain में neurotransmitter है उसकी level बहुत high हो जाती है ऐसा एक scientific hypothesis है उसको dopamine अरजिक hypothesis ऐसा बोलते है कि जिसके वज़े से मतलब ऐसा बोला जाता है कि dopamine का एक तर sensitivity बढ़ जाती है यह dopamine का secretion बहुत जादा होता है और जिसके वज़े से बहुत hyper हो जाता है जिसमें patient बहुत जादा बाते करना गाली गलोच करना, तोड़ फोड़ करना, मार्पीट करना उसकी सुना नहीं तो मतलब किसके भी आंग पे जाना या ऐसा कुछ हो है, मतलब किसके पर शक करना नीन नहीं आना, ऐसा काफी सारा हो जाता है और फिर उसमें patient control नहीं होता लोग परेशान हो जाते है अभी मैं आपको जो patient बताने वाला हूँ यह देखिए वो patient अभी यह patient लोगों ने बान के लाया इसके पहले इनका, यह patient का इलाज काफी जग क्या हुआ है उसको शॉक टीटमेंट दिया हुआ है उसको दवाई दी मगर ठीक नहीं हुआ यह हमारे हाँ जब लाया तो उसके घर के लोग बहुत तंग आगे थे कि अभी इसको control कैसे करना उसको उसको, हमने उसका मतलब इलाज किया कभी सारी दवाई नहीं दिया अभी ऐसा कुछ भी नहीं है कि यह बहार का क्या हुआ हुआ है भूद घुसा हुआ है या बहार का कोई मतलब witchcraft है या पिशाच्य है गुसावा ऐसा कुछ भी नहीं वो तो लोग मानते रहते बोलते बाहर का करने का है अब हमने उसको दवाई दिया गुलियां दिया इंजेक्शन दिये और दो दिन में ही वो काफी क्वाइट हो या देखो भी ऐसा है कि जो डोपामीन को कम करने वाली या डोपामीन के अगेंस्ट जो काम करती है वो दवाई देने के बाद में कितने कम समय में पेशन अच्छा हो जाता है इसका मतलब वो जो बताया काया है कि डोपामीन अर्जिक हाइपोथिसिस जो डोपामीन हाइपोथिसिस वो कितना सही है एक्षिल देखा जाए तो क्योंकि हम धवाई या वो देते हैं कि जिससे डोपामीन की लेवल कम हो जाएगी या उसकी सेंसिटीडी कम हो जाएगी और पेशन ठीक हो जाता है अच्छा अच्छा लोग आते हैं बहुत वाइलन लोग आते हैं ददद लोगों से निप्टेने ज है और वो भी कितना अच्छा हुआ है देखिए जड़ा इसको आपने देखा कितना शांत और कितना अच्छा पेशन बैठा हुआ है और वो भी खाता है पीता है अब उसको दवाई देने की जरुरत है कम से कम एक साल भर तक कम से कम इसको दवाई देना जरुरत है ताकि वो जो chemical लोच है जो chemical imbalance है वो ठीक हो जाएगा और वो imbalance ठीक होता है तो उसका जीवन वो ठीक तरह से उसका जीवन जी सकेगा होता क्या है कि लोग अठानी है लोग फिर बाहर के भैका देते हैं लोग मतलब ऐसा आलसी भी बहुत है कि ठीक है अभी जान दो कौन जाएगा कौन violence त्यार हो जाता है जो पहले था और जो अच्छा हुआ था और फिर उसको एटक आता है तो मेरा सब्सक्राइब कहना है कि जब आप दवाई लेते हो तो उनको दवाई कम से कम एक साल तक अर्था तो वो जो भीमारी है वो देखके दवाई दाना जरूरी है ताकि जो violence है औ मिद्दम ठीक हो जाएगा और पेशन अच्छा उसका जीवन जी सकेगा तो ये काफी परेशानियां लोगों में होंगी मैं तो बोलता हूं में कितने सारे ऐसे पेशन्ट होंगे कि जो admitted है जिनको लोग घर ले जानाने साहत है ऐसे काफी सारे लोग तो हमारे जेलों में बन जाए हो सकता है कि उनको कुछ मांसिक बीमारी हों मगर ये जेल में जितने भी लोग बंदी है ना उनका ये मतलब साइकेटरिक उनका असेस्मेंट किया जाए काफी सारे उसमें से ऐसे लोग निकलेंगे कि जो बीमारी की वज़े से वाइलन्ट हो गए थे बीमारी की होगे ये वीडियो लोगों को SHARE करो ताकि लोगों में ये ईक वीचार आजाएंगा कि नहीं स्वकिट्व प्रेस करो ताकि मेरे काफी सारी वीडियों जो मैं डालते रहता हूं इसकी नोटिफीकिकेशन अब को सबसे पहली आजाएंगी आपको जो बИ falls को इचाहते बॉक्स में आप डालो कि आपको कुन सा वीडियो इसके बाद में चाहिए मैं जरूर वो वीडियो पुब्लीच करने की कोशिश करोंगा So thank you very much